नमस्कार साथियों, AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, एक अपडेट है UPSSSC lekhpal Bharti 2022 से रिलेटेड। जैसा कि आप थंबनेल में देख भी रहे हैं कि डीवी पर क्या है आयोग की प्लान, और दो पॉइंट और भी हैं। डीवी स्किप अभियान का क्या हुआ, कितना फ़ायदा मिला, ट्विटर अभियान का क्या फ़ायदा मिला, या इसमें तेज़ी लाई जाए तो और क्या हो सकता है। चलिए हम लोग इसको देख लेते हैं। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको नई नई अपडेट मिलती रहे। ठीक है, वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। चलिए देखते हैं आज की अपडेट कि लेखपाल के 8085 पद, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग राजस्व लेखपाल के 8085 पदों को जल्द ही इनके प्रमाण पत्रों के मिलान करने की तैयारी कर रहा है। इसमें आवेदन करने वाली सभी दिव्यांगों को बुलाया गया है, तो आपको मालूम भी है, और ये न्यूज़ पहले भी ऐसी ही न्यूज़ एक बार आ चुकी है। लेकिन पात्रता की श्रेणी में आने वालों को ही नौकरी मिलेगी। और आयोग ने लेखपाल के 8085 पद पर भर्ती के लिए आवेदन लेते हुए 31 जुलाई 2022 को परीक्षा कराया था। और उत्तर पुस्तिका मीन्स इसका जो रिजल्ट है वो आपको 2 मई 2023 को जारी किया। और 27,000 से अधिक आवेदकों को डीवी में मौका दिया गया है। आवेदन करने वाले इसमें लगभग 4600, हालांकि पेपर की न्यूज़ है, लेकिन 4600 दिव्यांगों को मौका मिला है। आवेदन के समय केवल 5 श्रेणी की 19 उपश्रेणियां की स्थिति साफ नहीं की जा सकी थी, इसीलिए आवेदन करने वाले वालों परीक्षा में बैठने के साथ ही प्रमाण पत्र मिलान का मौका मांगा था। इसके आधार पर उन्हें बुलाया जा रहा है। आयोग चाहता है कि अब ये बात ध्यान देने की है कि आयोग जो बात हो रही है कि डीवी कहाँ होगी? तो कुछ लोग कह रहे हैं कि डीबी जो है बाहर होगी या कहाँ। तो आयोग चाहता है कि अलीगंज स्थित जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रशिक्षण सभागार में, लोक सेवा आयोग के प्रशिक्षण सभागार में डीबी कराने की प्लान बन रही है। और जहां एक साथ दस टेबल लगाए जा सके और एक दिन में 600 से 800 अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र का मिलान कराया जा सके। ठीक है, तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो अगर 600 से 800 तो एक महीने से ज़्यादा डीबी में नहीं लगेंगे। ठीक है, जैसा कि आयोग का अपना रिकॉर्ड रहा है अब तक का कि 200 एक दिन में 200 200 के हिसाब से तो तीन महीने चार महीने डीबी में चले जाएंगे। लेकिन कुछ प्रभाव पड़ा है आपके ट्विटर अभियान का भी, और आयोग में जो सचिव जी इस मुद्दे पर अभी हाल ही में जो वहाँ से सुगबुगाहट है उस बेस पर बता रहे हैं कि बहुत जल्द ही, जहाँ एक बात ये बोल चुके थे कि 20 जुलाई के पहले वो जेई 2018 का रिजल्ट निकालेंगे, ये तो बात सही है। और उन्होंने एक बात उसमें ये कह दिया था कि डीबी जो है लेखपाल की डीबी जेई 2018 की डीबी के बाद कराने की बात हुई थी, लेकिन अब उस बात से उन्होंने मुँह मोड़ा है, क्योंकि शासन का कुछ दबाव पड़ा है कि लेखपाल की भर्ती प्रक्रिया बहुत जल्द से जल्द मीन्स अतिशीघ्र निपटाई जाए। ठीक है, अतिशीघ्र निपटाने की बात को लेकर इन्होंने ये प्लान किया है कि डीबी जो है वह आयोग में ही होगी और उसके लिए बड़े पैमाने पर मीन्स एक दिन में कम से कम 600 से 800, जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक दिन में 600 से अधिक को बुलाने की तैयारी। तो ये है आयोग की नई न्यूज़। और उसके अलावा इस मैंने डीबी स्किप अभियान, तो डीबी स्किप अभियान में जो हमने आंकड़ा जुटाया है उस आंकड़े के अनुसार भाई कम से कम दो ढाई हज़ार हमारे संपर्क में आए जिन्होंने पॉजिटिव बोला है। और रही दूसरी बात जो ट्विटर अभियान की, तो ट्विटर अभियान का फ़ायदा मिला है और उससे जो है शासन का दबाव आयोग पर है। आयोग बहुत जल्द ही इस जुलाई माह के अंत तक जो है डीवी प्रपत्र जारी कर देगा, पूरी उम्मीद है। ऐसा नहीं, मैं जो मैंने मुझे जानकारी प्राप्त हुई है उस बेस पर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें एक बात यही है कि दिव्यांग भाइयों के लिए, भाई उनके लिए थोड़ी सी उहापोह की स्थिति है। उन्हीं की सबसे ज़्यादा है कि छः बने छियालीस सौ ही आंकड़ा दे रहे हैं, छियालीस सौ और उसमें तीन सौ नौ को होना है, तो ये थोड़ी सी कठिनाई की बात है। जाएं सभी डीवी कराने, जिसकी किस्मत, ठीक है, क्योंकि डीवी स्किप करने से कोई फ़ायदा उनको नहीं है। तो आज के लिए बस इतना ही। कोई न्यूज़ अपडेट मिलती है तो आपको तुरंत देंगे। आ, इसके अलावा आपको कोर्ट अपडेट मैंने दिया ही था कि कोर्ट में क्या हुआ, जैसे कि तेरह अगस्त को उज्ज्वला वाले प्रश्न पर पुनः जो है सुनवाई है, हालांकि उससे कोई दिक्कत नहीं है। कुछ लोग कह रहे हैं कि याची बन जाइए, याची वालों को लाभ मिलेगा या सभी को लाभ मिलेगा, तो भाई ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप याची बनते हैं कि नहीं बनते हैं, किसको लाभ मिलेगा। और इसके कारण ये भी बता दें कि आयोग पुनः आंसर यानी क्या कहते हैं रिजल्ट नहीं जारी करेगा, जो कुछ है उसी पर होना है। इसलिए उम्मीद की जा सकती है कि याची लाभ ही मिल सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वीडियो में पुनः मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।